जी अस्सलाम वालेकुम। कैफ फोर आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर नंबर 56 आज के लेक्चर में एज यूजुअल दो हिस्से होंगे। लेक्चर के पहले हिस्से में हम प्रीवियस लेक्चर में जो आपको क्वेश्चन दिए गए थे उनको डिस्कस करेंगे, होम असाइनमेंट। फिर इसके बाद फ्रेश कंसेप्ट की तरफ चलेंगे। उससे पहले प्रीवियस लेक्चर में से कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो पूछ लीजिए। जो होम असाइनमेंट थी उसके अलावा कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए, क्योंकि होम असाइनमेंट को भी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। कोई क्वेश्चन? जी शाबाश, पूछिए। जी जी मेरे भी पूछिए, एंड में पूछ ले भाई।
राइट तो है ना, राइट और जो इनके लायबिलिटीज हैं वो ना पार्टनर की इक्वल ही रहेंगी, लेकिन ना एक नया पार्टनर आ गया है और उन्होंने किसी पे अग्री भी नहीं किया कि कोई चीज़ चेंज होगी या नहीं होगी, तो जो आखिरी पार्टनर आएगा उसकी जो प्रॉफिट होगी वो किस हिसाब से डिवाइड होगी?
देखें, अगर मैं समझ गया, अगर फ़र्ज़ कीजिए तीन पार्टनर्स है ए बी सी, उनकी आपस की रेशो है फ़र्ज़ कीजिए one ratio two ratio three, आपस की ratio one ratio two ratio three है। नया पार्टनर आया, उसको कोई रेशो डिसाइड कर दी जाएगी कि उसको फॉर एग्जांपल हमने ट्वेंटी परसेंट पोर्शन देना प्रॉफिट का। अब हमने रूल ये पढ़ा कि जब कभी पार्टनरशिप में चेंज होगा, कंपोजिशन वगैरह चेंज होगी, तो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स के, एग्जिस्टिंग पार्टनर्स के आपस का जो रेशो प्रोपोर्शन है वो सेम रहेगा, वो चेंज नहीं होगा अनलेस कि आप खुद से पार्टनरशिप दें। तो अगर फर्ज कीजिए कि पार्टनरशिप नया पार्टनर आया, इतना तो बता दिया उसने कि नए पार्टनर को ट्वेंटी परसेंट दिया, पुराने पार्टनर्स की profit and loss sharing ratio क्या है ये एग्री नहीं हुआ, तो वो क्या होगी, वो one ratio two ratio three ही होगी, लेकिन एटी परसेंट की one ratio two ratio three, यानी एटी परसेंट को अब एक दो और तीन छः हिस्सों में डिवाइड करके पहले पार्टनर को एक हिस्सा, दूसरे पार्टनर को एटी परसेंट के दो हिस्से, तीसरे पार्टनर को एटी परसेंट के तीन हिस्से, यानी नया पार्टनर भी अकोमोडेट हो गया और एग्जिस्टिंग पार्टनर के भी आपस की रेशो सेम रही। समझ रहे हैं तरीकाकार? समझ गए? ठीक है। हाँ, लेकिन अगर एग्री हो गया कि जी नया पार्टनर आया है तो सबकी ही रेशो नहीं रिवाइज हो गई, तो फिर जो रिवाइज रेशो होगी उसके मुताबिक ही डिस्ट्रीब्यूशन होगी। यानी ये जो है ना कि एग्जिस्टिंग प्रोपोर्शन सेम रहेगा, ये रूल कब लगता है? जब हमने एग्जिस्टिंग पार्टनर्स की रेशो डिसाइड ना कि नया पार्टनर कोई आया या पुराना पार्टनर चला गया और हमने रेशो अगर प्रॉफिट लॉस रेशो रिवाइज नहीं की, तो उस सूरत में जो पुरानी रेशो थी वही कंटिन्यू करेगी, पुरानी रेशो थी वही कंटिन्यू करेगी, वो जो उनकी आपसी रेशो थी।
क्योंकि जाहिर है नया पार्टनर आने से कुछ ना कुछ हिस्सा तो उसकी तरफ चला गया ना, अब वो ओरिजिनल रेशो तो नहीं हो सकती, लेकिन उनकी आपस की रेशो जो है वो सेम रहेगी जैसी कि पहले थी। तो ये बात समझ आई? और वो इसकी तीन एग्जाम्पल देता है कि जब चेंज हो सकता है ये, अ, कंस्टिट्यूशन चेंज हो सकता है। तीन एग्जाम्पल्स क्या थी? पहली, जब नया पार्टनर आ जाए तब ये रूल लगेगा। दूसरी एग्जाम्पल क्या थी? Nature of business change, new venture start कर दिया जाए तब, और अगर पर्टिकुलर से हम जब पार्टनरशिप एट will की तरफ चले जाए।
पार्टनरशिप
याद रखिए वो जो तीन केसेस थे ना जो आपने दरमियान में बताया है, वो थे कि, कि कब सारे पार्टनर्स की कंसेंट होना जरूरी है। वो तीन केसेस एक वो हैं, एक वो तीन केसेस हैं कि जब कंस्टिट्यूशन, जब वो चेंज होगी पार्टनरशिप तो उनकी एग्जिस्टिंग रेशो सेम होगी पार्टनर्स की जैसी कि पहले थी। ये दोनों एग्जाम्पल्स तीन तीन है दोनों कंसेप्ट में, लेकिन ये कंसेप्ट डिफरेंट है। क्लियर जी? और कोई क्वेश्चन? और कोई क्वेश्चन नहीं सर? जी जी शाबाश।
इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर एग्रीड भी है,
अच्छा, ये कल ना क्लास के एंड पे कोई जल्दी एक रेशो जो थी वो हमने डिस्कस की थी उस, हाँ फोर्टी फोर्टी, उ-, उस रेशो में जो डिटेल कैलकुलेशन हमने जाके देखा तो वो रेशो थोड़ी सी डिफरेंट आती थी। ठीक है, वो जब आगे केस स्टडी आएगी उसमें हम डिस्कस कर लेंगे, लेकिन कंसेप्ट समझ आ गया आपको। कैलकुलेशन वो जल्दी जल्दी में कुछ आप स्टूडेंट्स ने बोला तो मैंने भी बोल दिया, लेकिन कंसेप्ट उसका सेम था। ठीक है, कंसेप्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
सर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर एग्रीड भी है और फर्म प्रॉफिट अर्न कर रही है लेकिन इंटरेस्ट रेट नहीं बताया तो वो भी सिक्स परसेंट
अगर ये एग्री हुआ है कि पार्टनर को इंटरेस्ट मिलेगा, ये एग्री हुआ है, पार्टनरशिप हमको प्रॉफिट भी हुआ है, क्या इंटरेस्ट मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा क्या? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, एग्री हुआ है, प्रॉफिट भी है, मिलेगा, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं एग्री हुआ। सिक्स परसेंट स्टैंडर्ड रेट को होता है हमारा सिक्स परसेंट पार्टनरशिप में, तो उस सूरत में रेट ऑफ इंटरेस्ट सिक्स परसेंट मिलेगा। ठीक है जी। और जी जी
जो लास्ट आपने बताई थी उसमें जो फोर्टी फोर्टी और ट्वेंटी वाली थी, उसमें थर्टी थ्री और सिक्सटी सिक्स बना था।
हाँ जी, थर्टी थ्री और सिक्सटी सिक्स बना, वो क्या था याद है किसी स्टूडेंट को? मुझे तो फिगर याद नहीं है। आप में से किसी स्टूडेंट को याद है हमने क्या कहा था? एग्जाम्पल क्या थी हमारी? तीन पार्टनर्स हैं, ए बी और सी। हमने बोला था ये फोर्टी फोर्टी ट्वेंटी ये रेशो है। फिर हमने कहा था फोर्टी वाला चला गया, तो अब इनकी आपस की रेशो सेम रहेगी। तो वो स्टूडेंट से बोल दिया था फोर्टी एट ट्वेंटी इधर ट्वेंटी सिक्सटी फोर्टी, तो मैंने भी जल्दी जल्दी सिक्सटी फोर्टी उस वक्त ध्यान नहीं किया, लेकिन जब बाद में कैलकुलेशन की तो ये रेशो क्या बनती है, अब ये रेशो, अब ये चूँकि दो पार्टनर्स हैं तो अब जो रिमेनिंग हंड्रेड परसेंट है वो इन दो में फोर्टी और ट्वेंटी के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है। तो ये इसका शेयर क्या आ जाएगा, hundred multiply by forty divided by sixty, दोनों को ऐड करें सिक्सटी बनता है ना, फोर्टी सिक्सटी, और इसका क्या आ जाएगा hundred percent multiply by twenty divided by sixty, और ये आ जाता है सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट और ये थर्टी थ्री पॉइंट थ्री परसेंट। इस तरीके से कैलकुलेशन है, ठीक है। यानी जब भी पार्टनरशिप में चेंज हो, कोई नया पार्टनर आए तो आपने क्या करना है, नए पार्टनर को उसका शेयर देने के बाद रिमेनिंग शेयर कैलकुलेट करना है। रिमेनिंग शेयर आपने, अ, ओल्ड पार्टनर्स में उनकी आपस की रेशियो से डिस्ट्रीब्यूट कर देना। और जब कोई पार्टनर छोड़ के चला गया तब रिमेनिंग शेयर कितना होगा, हंड्रेड परसेंट, जितना भी शेयर रह गया उसको भी आपने पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो से डिवाइड कर, यानी देखें पुराना पार्टनर चला गया, एक पार्टनरशिप चेंज होगी ना, लेकिन बी और सी की आपस की रेशियो सेम रही। ऐसा नहीं हुआ कि इसका शेयर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया, प्रोपोर्शनेटली डिस्ट्रीब्यूट हुआ। इक्वल में और प्रोपोर्शनेट में फर्क है, ठीक है। तो असल में मेन कंसेप्ट यह है कि जब कोई पार्टनर आएगा, एग्जिस्टिंग पार्टनर प्रोपोर्शनेटली सेक्रीफाइस करेंगे, और जब कोई पार्टनर जाएगा एग्जिस्टिंग पार्टनर प्रोपोर्शनेटली गेन करेंगे, ठीक है। ये कंसेप्ट है इसमें। और कोई क्वेश्चन? शाबाश, और कोई क्वेश्चन नहीं है। चलिए अब चलते हैं हम अपने होम असाइनमेंट के क्वेश्चंस की तरफ। थर्टीन, अब देखें छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, लेकिन ये बेसिक क्वेश्चन है, ये बेस डेवलप करेंगे आपके पार्टनरशिप के एडवांस केस स्टडी को सॉल्व करने के लिए। क्वेश्चन थर्टीन, अदील तैयार है जी? Adil and Kashif are partners in a firm. The terms of agreements are that they will share profits in the ratio of three ratio two. लेकिन profit and loss sharing ratio तो इक्वल होती है, तो ये तो एक्ट के खिलाफ चले गए हैं। एक्ट तो कहता है इक्वल होगी, भाई एक्ट ये भी कहता है कि इसको चेंज करना चाहो तो कर सकते हो, चेंज करने की इजाजत भी एक्ट ने दी है। तो ये थ्री रेशियो टू में कोई गलत बात नहीं है, बिल्कुल वैलिड है। But there is no express provision regarding share of loss. कह रहा लॉस के बारे में कोई बात नहीं लिखी गई।
जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है वही लॉस शेयरिंग रेशो है। अगर याद रखें किसी को लॉस से, लॉस से एक्सक्लूड करना है ना कि उसे लॉस नहीं मिलेगा, तो एग्रीमेंट में लिखना पड़ेगा। लॉस के बारे में एग्रीमेंट का साइलेंट होना, इसका यह मतलब नहीं है कि किसी का भी लॉस में हिस्सा नहीं है। इसका मतलब यह है कि जो प्रॉफिट में जैसा हिस्सा है वही लॉस में हिस्सा है। Clear? Kashif claims that he is not liable to contribute to the losses of the partnership firm. Is this claim justified? No, claim is not justified. क्यों जस्टिफाइड नहीं है? क्यों जस्टिफाइड? पहले रूल लिख दीजिए। क्या रूल है कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशो ही लॉस शेयरिंग रेशो होती है दी एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन। फिर आगे एक लाइन स्पेसिफिकली इसकी लिख दे कि therefore loss will also be distributed in three ratio two. जी,
अगर लॉस शेयरिंग दे दे रेशो तो फिर प्रॉफिट शेयरिंग इक्वल होगी या फिर वही रेशो?
अगर लॉस शेयरिंग रेशो उसने दे दी तो फिर लॉस शेयरिंग रेशो भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो हो जाएगी। यानी जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो वही लॉस शेयरिंग रेशो, जो लॉस शेयरिंग रेशो अगर कोई एक दिया, लेकिन अगर दोनों डिफरेंट दे दी हैं, उसने कहा प्रॉफिट शेयरिंग रेशो होगी थ्री रेशो टू, लेकिन लॉस शेयरिंग रेशो होगी फोर रेशो सेवन, अब क्या होगा? जो एग्री हुआ है वो होगा, और क्या होगा? क्या हो सकता है प्रॉफिट में चार पार्टनर शेयर करें, लॉस में तीन, तो जाहिर है रेशो डिफरेंट होगी। अगर तो एग्रीमेंट में रेशो लिख दी ना, प्रॉफिट की ये है, लॉस की ये है, तो जो प्रॉफिट की रेशो है उस हिसाब से प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा, लॉस की रेशो के लिहाज से लॉस डिस्ट्रीब्यूट होगा। लेकिन अगर दोनों में से एक रेशो लिखी तो दूसरी भी वही होगी। डन जी, कोई और क्वेश्चन? आगे चलते हैं, आगे क्या कहता है? ये तो इजी था ना। 16, Azam and Babar are partners in a firm. Azam wants to make his son Wahab partner in the firm in his place. उसे पार्टनर बनाना चाहता है। अच्छा पहले बताइए कि ये, अ, पार्टनर का स्टेटस होगा वहाब का कि minor admitted into benefits of partnership? Question में कहाँ लिखा है माइनर? साबित करें क्वेश्चन में कहाँ लिखा है माइनर। ये गलती करते हैं, जहाँ कहीं सन आ गया, जहाँ कहीं डॉटर आ गया, एज्यूम कर लेते हैं माइनर है। हम, मैंने आपको बताया था कैसे आपने ये कंक्लूजन ड्रॉ करना है कि माइनर है। एज से, एज से, यहाँ पे कहीं उसने एज दी है, कहीं पे माइनर का लफ्ज, तो कैसे आप कह सकते हैं माइनर? तो इसमें माइनर वाला कंसेप्ट रेलिवेंट नहीं है। माइनर गलती होगी कोई बात नहीं, आइंदा ध्यान रखिएगा। पार्ट, हाँ तो पार्टनर, क्या किसी को पार्टनर एक, एक पार्टनर किसी को भी ऐड कर सकता है पार्टनरशिप फर्म में?
इसके लिए किसकी कंसेंट जरूरी है? मेजॉरिटी की के ऑल की? पक्का ऑल की, मेजॉरिटी की तो नहीं, ऑल की। वो आपको तीन एग्जांपल्स याद है ना जिनमें ऑल पार्टनर की कंसेंट थे, ठीक है। और इसके अलावा भी अगर किसी जगह पे लिख दे कि ऑल पार्टनर की कंसेंट चाहिए तो फिर ऑल पार्टनर की कंसेंट चाहिए। तीन एग्जाम्पल कौन सी थी मैं भूल गया जिनमें ऑल पार्टनर की कंसेंट, कौन सी थी example? Change in nature of business, profit and loss sharing ratio, change in constitution of business. ये कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज आ रहा है, चेंज मींस उसके तादाद में पार्टनर्स कम या ज्यादा हो रहा है। ना किसी एक पार्टनर को आप ऐड कर सकते हैं और ना किसी पार्टनर को रिमूव कर सकते हैं जब तक सारे पार्टनर, यानी रिमूव करने के लिए भी रिमूव होने वाले पार्टनर की कंसेंट जरूरी है। और अगर वो फ्रॉड कर रहा हो कोर्ट में जाना पड़ेगा, फिर रजिस्ट्रार ऑफ पार्टनरशिप होता है उसके पास जाना पड़ेगा। 16 क्लियर जी। 17, Azam, Babar, Yasir and Zahid are active partners in a partnership. Azam wants to open a bank account in ABC Bank for partnership business. However, Zahid is of the opinion that they should have an account in XYZ Bank. एक कह रहा है ABC Bank, दूसरा कह रहा है XYZ Bank. How should this matter be decided? कैसे डिसाइड होगा? मेजोरिटी के ऑल, मेजोरिटी की बेसिस पे। यानी अब जो, जो यासिर ने कह दी, नहीं मेजोरिटी की बेस पे, हाँ चार पार्टनर है ना, मेजोरिटी की बेस पे। और अगर दो कह दें ये और दो कह दे वो, दो कह दे, फिर थर्ड पार्टी नहीं, फिर वो काम नहीं होगा, फिर वो काम नहीं होगा, क्योंकि मेजोरिटी चाहिए ना, मेजोरिटी चाहिए ना किसी ना किसी। अब ये इसमें तीन पार्टनर जिस तरफ होंगे वही काम होगा, दो दो हो गए तो फिर वो काम होगा ही नहीं, बैंक अकाउंट खोलना ही नहीं है, कैश पे ही बिजनेस करते रहो।
इसमें आर्बिट्रेशन चलेगी? फिफ्टी फिफ्टी चले तो आर्बिट्रेशन।
आर्बिट्रेशन नहीं कर सकते बिजनेस के मामलात में आर्बिट्रेशन। यहाँ अगर कोई डिस्प्यूट हो ना, कोई, कोई बड़ा डिस्प्यूट हो, उस सूरत में आर्बिट्रेशन की तरफ जा सकते हैं। ये रूटीन का मैटर होते हैं, छोटे मोटे मैटर्स होते हैं, किस सप्लायर से खरीदना है, किसको बेचना है, किस बैंक अकाउंट में ओपन करना है, रूटीन। मेजोरिटी का मतलब मेजोरिटी होता है, मेजोरिटी का मतलब 50% नहीं होता, ये जहन में रखिएगा। मेजोरिटी का मतलब 50% नहीं, मोर देन 50%। 18, Azam, Babar, Yasir and Zahid are active partners in a partnership. Babar, Yasir and Zahid want to change the nature of business, nature of business from retailer of yarn to manufacturer of sugar. But Azam does not agree.
नहीं कर सकते।
क्या क्यों ति-, चार में से तीन एग्री तो हैं, ये consent of nature of business है, इसमें ऑल पार्टनर्स की कंसेंट रिक्वायर्ड होगी। शाबाश। 80 में कोई प्रॉब्लम तो नहीं, आगे चलें। 19 Aftab Badil Chand started a business of trading in light bulbs together under the name Solar Traders. They decided to share profits equally and the business will be managed by Aftab only and Badil and Chand will not take any active part in management. Management में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, लेकिन क्या डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट करेंगे? हाँ, डिसीजन करना और चीज है, उस डिसीजन को इंप्लीमेंट करना करवाना और चीज है। Can Badil and Chand inspect books of accounts of the firm? क्या बुक्स ऑफ अकाउंट्स इंस्पेक्ट कर सकते हैं? क्यों? वो तो, वो तो स्लीपिंग है, राइट तो है, राइट तो है ना। बिजनेस में इंटरफेयर नहीं कर सकते, लेकिन जो हो रहा है उसका हिसाब किताब तो उनको मिल सकता है। 19 में क्लियर जी? राइट होता है पार्टनर्स का बुक्स ऑफ अकाउंट को इंस्पेक्ट करने का, ये याद रखिएगा। और मैंने आपको बुक्स और अकाउंट्स में फर्क बताया था ना, बुक्स को अलहदा एक्सप्लेन किया, अकाउंट्स को अलहदा। बुक्स ऑफ अकाउंट्स का मतलब होता है बुक्स ही, बुक्स ही, क्योंकि बुक्स अकाउंट्स ही की होती हैं। लेकिन बुक्स एंड अकाउंट्स का मतलब होता है बुक्स अलहदा और अकाउंट्स अलहदा। ये नहीं समझ आई थी बात, हाँ? अकाउंट्स किसको कहते हैं? अकाउंट्स का नया नाम, ये तो पुराना नाम है, नया नाम क्या? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। बेहतरीन। क्वेश्चन 20, ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है थोड़ा। कह रहा है Adeel and Kashif started a partnership business by contributing rupees 5 million and rupees 7 million respectively. एक ने 5 मिलियन डाला, एक ने 7 मिलियन डाला, दोनों की profit and loss sharing ratio क्या होगी? इक्वल या 5 रेशियो 7? एग्री हुआ तो जो एग्री हुआ वो नहीं एग्री हुआ तो equal, by default capital contribution नहीं होगी। फिर कह रहे हैं Adeel also advances rupees 1 million to the firm as loan. Adeel ने फर्म को 1 मिलियन एडवांस भी दिया लोन। याद रखें बिजनेस लॉ में एडवांस और लोन एक ही चीज है। अकाउंटिंग में आप शायद पढ़ते होंगे डिफरेंस है, पता नहीं सिखाते हैं कि नहीं सिखाते, मुझे नहीं पता वैसे। एडवांस और लोन एक ही चीज है। लोन के ऊपर भी इंटरेस्ट मिलेगा, एडवांस के ऊपर भी इंटरेस्ट मिलेगा। हाँ, कैपिटल सेम चीज नहीं है, कैपिटल के ऊपर इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। अब क्या कह रहा है? कह रहा है they did not decide anything regarding profit sharing ratio. तो मैं बता देता हूं, प्रॉफिट कुछ नहीं डिसाइड किया, इक्वल होगी, ये कौन सा मुश्किल काम है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे भी कुछ डिसाइड नहीं किया, इंटरेस्ट ऑन लोन पे भी, तो मैं बता देता हूं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे कभी भी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। इंटरेस्ट ऑन लोन पे हमेशा 6% इंटरेस्ट मिलेगा।
दोनों बातें गलत। मैंने बोला interest on loan, interest on capital पे कभी इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, गलत। अगर एग्री किया प्रॉफिट हुआ मिलेगा, एग्री किया प्रॉफिट हुआ इंटरेस्ट मिलेगा। अच्छा, मैंने बोला इंटरेस्ट ऑन लोन के ऊपर हमेशा सिक्स परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, ये कैसे गलत है? अगर एग्री कर लिया कम या ज्यादा तो जो कम या ज्यादा है वो मिलेगा। हाँ, अगर एग्री नहीं किया फिर सिक्स परसेंट मिलेगा। आइए देखते हैं यहाँ पे क्या स्पेशल कहता है। अदील डिमांड्स फॉलोइंग। अदील ने क्या डिमांड की? अदील ने कहा they should share profit ratio of their capital contribution. सही कह रहा है अदील? नहीं कह रहा। बताइए अदील अगर बिजनेस लॉ का पेपर देगा फेल होगा कि पास होगा? फेल होगा। क्यों? उसको पता ही नहीं है कि भाई अगर शेयरिंग रेशियो एग्री ना की जाए तो क्या होती है? इक्वल होती है। फिर अदील ने दूसरी बात क्या कही, दूसरी अटेम्प्ट, अदील ने कहा ten percent interest on capital should be given by the firm to both the partners. ये भी गलत। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इस, इस फर्म में तो मिलना ही नहीं है, कभी भी नहीं मिलना। क्यों नहीं मिलना? एग्री नहीं किया गया, एग्री नहीं किया। इफ वाला केस नहीं आना, याद रखे जो चीज स्पेसिफिकली बता दी जाए उसका इफ नहीं करना। जो चीज क्वेश्चन में मेंशन हो उसका इफ नहीं करना। इफ हमेशा किसका करना है? जो मेंशन। यहाँ पे क्वेश्चन में उसने मेंशन किया क्या? उसने मेंशन किया हुआ है क्या? They did not decide anything. तो इसका मतलब है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के बारे में कुछ नहीं लिखा हुआ। अगर आप ये लिख दें if agreed तो ये होगा, if not agreed तो ये होगा, एग्जामिनर को गुस्सा आ जाएगा। वो कहेगा मैंने जब चीख चीख के बोल दिया कि उन्होंने कुछ एग्री नहीं किया, तो फिर आप if agreed if not agreed क्यों कर रहे हैं? नहीं कर सकते। एग्जामिनर पागल है कि वो लिखने वाला इफ, अच्छा इफ लिखने वाला जो इफ लिखेगा, ठीक। तो ten percent interest on capital मिलना चाहिए दोनों पार्टनर्स को? नहीं मिलना चाहिए। Twelve percent rate of interest should be given by firm to him on this loan. Currently interest rate prevailing in the market is eight percent. ये लो, मार्केट रेट एट परसेंट और मांग ट्वेल्व परसेंट रहा है। मार्केट एट परसेंट है, मांग ट्वेल्व परसेंट रहा है, कौन सा रेट देंगे इसको? ना एट ना ट्वेल्व, रेट मिलेगा सिक्स परसेंट। क्योंकि अगर कोई भी रेट एग्री ना हुआ हो मेरे भाई बताइए, तो कौन सा रेट देते हैं? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे कौन सा रेट देते हैं अगर कोई भी एग्री ना हो?
इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे कौन सा रेट देते हैं अगर कोई भी एग्री ना हो? सिक्स परसेंट कुछ कोई नहीं देते अगर एग्री ना हो तो। ये इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पूछ रहा हूं, आप इंटरेस्ट ऑन लोन बता रहे हैं, भैया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पूछ रहा हूं। हाँ, अगर एग्री नहीं हुआ तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे कोई रेट नहीं आएगा। और इंटरेस्ट ऑन लोन पे तो यहां पे बताइए इसे क्या इंटरेस्ट ऑन लोन मिलेगा? कितने परसेंट मिलेगा? शाबाश जी जी।
इंटरेस्ट ऑन लोन एग्री किया हो तो उसमें रीजनेबल अनरीजनेबल देखेंगे
इंटरेस्ट लोन एग्री किया हो उसमें रीजनेबल अनरीजनेबल कुछ नहीं देखना,
सिक्सटी परसेंट किया हो।
चाहे सिक्स हंड्रेड परसेंट किया हो, जो एग्री कर दिया वो कर दिया, ठीक है। हाँ, लेकिन याद रखें अगर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट होता ना, उसमें लिखा होता कि in case of default rate sixty percent पहुंच जाएगा, अभी एट परसेंट है, in case of default sixty percent, तो हम कहते हैं ये सिक्सटी परसेंट नहीं मिलना क्योंकि ये ओरिजिनल एग्री नहीं हुआ, ओरिजिनल एग्री नहीं हुआ। अच्छा, डिफॉल्ट में बढ़ा नहीं सकते रेट को, पता है ना, पेनल्टी हो जाती है। डिफॉल्ट में रेट को बढ़ा नहीं सकते, पेनल्टी हो जाती है। अच्छा, तो फिर अब बताइए अगर ओरिजिनल ही सिक्सटी परसेंट एग्री कर लिया हो, ओरिजिनल ही कि हालात मार्केट के बहुत खराब हैं, पैसा किसी के पास नहीं है, हम पैसा देने को तैयार है, रेट ऑफ इंटरेस्ट सिक्सटी परसेंट लगेगा, बोले क्या अब सिक्सटी परसेंट पे होगा? अब सिक्सटी परसेंट पे होगा। भाई इस वाले सिक्सटी परसेंट में और प्रीवियस वाले सिक्सटी परसेंट में क्या फर्क है? इसमें ओरिजिनल डिसाइड हुआ है, इसमें ओरिजिनल ही डिसाइड हुआ है। और जो पिछले वाली एग्जांपल थी उसमें एट टाइम ऑफ डिफॉल्ट सिक्सटी परसेंट हो जाता था, ओरिजिनल टेन परसेंट था, एट टाइम ऑफ डिफॉल्ट सिक्सटी परसेंट हो जाता था। At time of default interest rate बढ़ाने की इजाजत नहीं है, शुरू से इंटरेस्ट जितना मर्जी तय कर लो, इन केस ऑफ डिफॉल्ट बढ़ाने की इजाजत। क्लियर हुई है बात? चलिए ये क्वेश्चन खत्म। कोई क्वेश्चन मजीद पूछना चाहते हो, जहन में आया हो तो पूछ लें। लेक्चर का ये हिस्सा खत्म करें, चलिए जी करें खत्म इसको।